माइनि में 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 आज हम बात करेंगे एक AC कमपणी के बारे में जो 2008 के अंदर काफी प्रेशर के अंदर रहा है लेकिन अगर आप देखेंगे बल्डिल्स डेटा तो आज SBI मीचल फंड ने इस टॉक को खरीदा है तो उसी के बारे में बात करेंगे एक बल्डिल्स से एक जलफने खरीदे हैं तो अब 52 लोवर लेवल के उपर यह स्टॉक चल रहा है तो इसे देखना बनता है लेकिन मेरे इसाब से पहले फाइनेंशल रिदल्स आने दीजे उसके बाद इस टॉक के अंदर आप भी देख सकते हैं मीडियम टर्म टू लॉंगर टर्म के लिए और काफी अच्छी कंपनी है एवरी एर काफी अच्छा डिविडन भी देती है और कंपनी यह है केवल केरन क्लोटिंग लिमिटेड ग्या पास साल पुराना रेट आपको मिल रहा है पास साल पहले जो यह थाउजन रुपीज के करीब स्टॉक चलता था और कंटिनुज जो है बाया 2100-2200 के भी उपर यह स्टॉक गया था तो यह एक अच्छा मौका बनता है इस स्टॉक को लेने का और एक मीचल फंड कंपनी ने इस स्टॉक को आज खरीदा है लोवर लेवल्स के उपर तो आप इस स्टॉक के अंदर नजर रखेगा और 2018 में देखेंगे तो 320% का इस कंपनी ने डिविडन भी दिया है लगवाग 32 रुपे के करीब डिविडन बनता है 320 के करीब तो डिविडन भी काफी अच्छा दिया ह 1440 करोड की कंपनी है 10 रुपे का इसका फेस वेल्यू है इसके अगर आप फाइनेशल्स देखेंगे तो फाइनेशल्स भी अच्छे आते हैं लेकिन मेरे इसाब से डिसेंबर कोटर के रिजल्स आने दीजे अगर आपको लेना है तो थोड़े स्टॉक अभी लीजे थोड़ रिजल्स के बाद और नीचे के लेवल पर अगर मिलता है तो अच्छा मौका मिल सकता है इस टॉक में एंटर करने का सेप्टेंबर कोटर का अगर आप तोटल इंकम देखेंगे तो 137 करोड का रहा जो कि जून कोटर से बड़ा है जून कोटर में 109 का था और नेट इस पे नेट सेल्स और प्रॉफिट बढ़ सकता है और जो कौटर और के हिसाब से अगर देखेंगे तो थोड़ा डाउनफॉल देखने को मिल सकता है यह सारी चीज़े चलती रहेंगी लेकिन स्टॉक काफी बढ़िया है और काफी अच्छी होल्डिंग स्टॉक के अंदर जरूर देखेंगा मेरे हिसाब से शॉर्ट टॉ मीडियम टम में इजली जो है यह स्टॉक चौदा सो पंदा सो का रेट दिखा सकता है तो आप देख सकते हैं यह मैंने बीए सी बल डिल्स डेटा से निकाला है आप भी देख बाईस एक दोजार उनिस तो नालंदा इंडिया फंड ने सेल किया है और एस्बीय मिचल फंड ने बाई किये हैं लगबग टू लैग 95 थाफ़दन शेथ और थ्री लैग शेथ सेल किया मिन्स एक बल्डिल्स डेटा था बल्डिल्स हुई हैं ग्यारा सो रुपे के रेट पे तो एक कमपनी ने दूसरे क हो सकता हैं और रिजल्स के ऊपर भी गोर जड़ूर करेगा और ये कम्मपनी डिव्डनट भी दिकलियर कर सकती हैं काफी अच्छा डिाफ़दन इन्होंने 2018 में डेकलियर किये और रिजल्स भी काफी अच्छे आ रहे हैं लेकिन प्रेशर में 2018 में रहा तो मेरे हिसाएब से लगा तो लाइक करेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेगा चले ठेंकियो